इस्रेल के हमले में एक पत्रकार की मौत हुई है जबकि कई घायल हुए हैं इस्रेल पर इस हमले का आरूप लगा है जिसके बाद अब लेबिनान में बहुत ज्यादा गुसा देखने को मिल रहा है इसरेल के खिलाफ बेरूत में लगातार प्रदाशन हो रहे हैं और इसी को देखते हुए अब हिस्बॉल्ला ने इसरेल पर हमले और ज्यादा तेज कर दिये सबसे पहले इस्रेयल का अड़ा नमबर है शतुला इलाके में बने इस अड़े पर हिजबुला ने किया पहला हम्डा हिजबुला ने कॉर्नेट मिसाइल से अटेक किया जो सीधा जाकर इस्रेयल का एक टावर उड़ा देती है हेजबुला की ये रेंज देखकर इस्रायल के कैम्ट में खलबली सी मच गई चोकि निशाना भी बिल्कुल सकीक लगा और टावर पूरी तरह से तबाह हो गया इसके बार टारगिट बना इस्रायल का अड़ा नमबर दो ये भी शतुला इलाके में है और यहाँ हेजबुला ने किया दूसरा हमला इस बार हेजबुला ने बीजिम 71 टो एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल का इस्तिमाल किया अमेरिका में बनी ये मिसाइल एतनी सठीक है कि इसने ठीक रेडाय स्टेशन को तबाह किया ऐसा निशाना देखकर कोई भी दुश्मन डर जाएगा इसके बार टार्गेट बना इस्रेयल का अड़ा नमबर थी ये भी शतुला इलाके के करीब है और यहाँ हेजबुला ने किया तीसरा हमला इस बार हेजबुला ने कॉंकर्स एंटी टैंक गाइड़ेड मिसाइल फायर की रूस की ये वायर गाइड़ेड मिसाइल भी इसरेयल के एक चिकाने को खत्म कर देती है इसके बाद चौथे और पांचवे अड़े पर भी हेजबुला अपनी बाकी मिसाइलों और मल्टी बैरल रॉकेट लॉंचर से हमला करता है और उनका भी वही हश्र होता है जो बाकी अड़नों का हुआ है हजबुला का दावा है कि इन हमलों में इसरेयल को बारी नुकसान हुआ है और उसके कई सैनिक बीमारे गये है समझ लीजे कि इस वक इसरेयल और लेबनन के बॉर्डर पर आग लगी हुई है और ये सब कब युद को दस गुना भड़ता सकते है इसके बारे में दुनिया में सिर्फ चार लोग जानते है पहले हैं इसरेयल के प्रधान मंत्री बैन्यमिन नीतन याहू तूसरे हैं इरान के राश्चबती इब्राहिम रईसी तीसरे हैं अमेरिका के राश्चबती जो बाइटर और चौते हैं यॉर्प से लेकर अमेरिका तक सब को हिला देने वाले रूस के राश्चबती व्लाद में पुते है लेकिन इस वक्त सबसे ज़ादा एक्टिव एरान है एरान के विदेश मंत्री हुसाइन अमीर अब्दॉल्ला हिया ने कहा है कि अगर इस्राइल ने घाजा पर बंबारी नहीं रोकी तो हिजबॉल्ला ने ऐसी तयारी की हुई है कि इस्राइल में जलजला आजाएगा दर इस्राइल अलेई है शहरवन्दान व गेर नजामियान दर गजज फूरन मतवग्गिफ शबद इरान के विदेश मंत्रे ने 48 घंटे में वो कर दिखाया है जिसका तेल अवीब से लेकर वशिंटन डीसी तक खौफ फैला हुआ है इस्राइल को लेकर इरान की वार डिप्लोमेसी इस सुक्त युद्ध के कई फ्रंट खोल चुकी है सुधी अरब के क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान से इरान के राश्रोपती इब्राहिम रईसी की बादचीत के बाद 48 घंटे में इरान की विदेश मंत्री ने इराक का दौरा किया वहां के राश्रपती से मिले एरान की विदेश मंत्री ने सीरिया जाकर वहां के राश्रपती से मुलाखात की हुसायन अमीर अब्दुल्ला हियां फिर लिबनन गए और हेजबुल्ला की लीडर्शिप से मिले इसके बाद वो कतर है और वहां की विदेश मंत्री से मीटिंग करने के बाद हमाज की लीडर्शिप याने इसमाईल लानिया से मुलाखात की सवाल है कि क्या 48 घंटे के अंदर इरान और इस्रेल के बीच बड़े युद्ध की तयारी हो चुकी है इस्रेल ने भी लेब्नन बॉर्डर पर हमले का वीडियो जारी करके बताया है कि वो हिजबुला को छोड़ेगा नहीं लेकिन अपनी ताकत दिखाने के लिए हिजबुला ने अपने वीडियो वाइरल करने शुरू कर दिये हैं हिजबुल्ला के इस वीडियो में बताया जा रहा है कि वो इस्राइल पर हमले के लिए तैयार है इस वीडियो में हिजबुल्ला का मेसेच साफ है कि उसका अटैक ऐसा होगा जो इस्राइल रोक नहीं पाएगा इस वीडियो में हिजबुल्ला का मिलीशिया कमांडो अप्रीशन की तरफ इशारा कर रहा है इस वीडियो में हिजबुल्ला बता रहा है कि उसके कमांडो मोटर साइकल पर आएंगे और इस्राइल की सेना भागती हुई नजर आएगी इस भुल्ला ने बहुत साप साप शब्दों में कह दिया है कि वो इस्राइल पर हमला कर देगा अगर इस्राइल की सेना फिलिस्तीन के खाजा में घुसी तो वो उत्तरी सीमा की तरफ से इस्राइल पर चड़ाई कर देगा इस्राइल और लेबनन के बीच करीब 130 किलो मीटर लंबा बॉर्डर है और यहां सेयुक्त राष्ट की शांती सेना तैनात रही है इसमें भारत की फौज भी शामिल है इस सुवक्त इस्राइल को गाजा से ज्यादा इस बॉर्डर की टेंशन है क्योंकि अगर इस्राइल गाजा में घुसाद तो हिजबुल्ला उत्तर की तरफ से इस्राइल पर हमला बोल देगा Hezbollah fighters fired an anti-tank missile towards Israeli troops. There was a short battle and the situation eventually calmed down. Afterwards Hezbollah sent drones into Israel and also fired surface-to-air missiles against an Israeli aircraft. All of those two attempts were successfully intercepted by the IDF but the situation on the northern border remains very tense and we are monitoring the activities of Hezbollah very closely with additional enhanced capabilities in the north prepared for any eventuality that may happen. दक्षिन लेबनन और उत्तरे इस्राइल के बीच जो बॉर्डर है वहां तनाव बहुत ज़्यादा है यहां अफरात अफरी के बीच खामूशी है जो तूफान से पहले देखी जाती है इसलिए यहां के लोगों को भी पता है कि बहुत जल्दी युद्ध का एपी सेंटर गाजा से निकल कर लेबनन तक पहुँच सकता है यहां तैनाथ संयुक्त राश्र की सेनाएं भी अलर्ट मोड पर है लगातार पेट्रोलिंग हो रही है इसरेल की सेना ने अपना गोला बारूत तयार रखा हुआ है तोपों से जो गोले फायर किये जाएंगे वो पहले से ही रेडी मोन पर रखे गए है इसरेल की रिजर्ब फोर्स भी आसपास के इलाखों में तैनाथ की जा रही है ये हम भी गाडिया है जो लगातार यहां तक पॉच पहुँचाने में लगी हुई है 2006 के बाद इस बॉर्डर पर इससे जादा तनाव नहीं देखा गया और अब हिजबुल्ला की वानिंग के बाद सब की नजर इरान पर भी है और उसके एक दोस्त सीरिया पर भी है इसरैल के गोलान की पहाडियों पर भी टैंक पहुचा दिये गए हैं ये जगह सीरिया का हिस्सा था लेकिन 1967 में युद्ध के बाद इसरैल ने सीरिया के इस हिस्से को अपने में मिला लिया और तभी से ये इसरेल के कंट्रोल में है देखा जाए तो इस वक्त पूरे पश्य मेश्या में युद्ध की चंगारी पहुँच चुकी है इसरेल से लेकर घाजा और घाजा से निकली गया आग अब लेबनन पहुँच चुकी है चंगारी, सीरिया और इरान में भी नजर आ रही है